Hi guys, SSC JE 2024 में मात्र छः महीने बचे हैं। इन छः महीनों में आप लोगों को अपनी तैयारी लेकर जानी है बेहतरीन लेवल पर, जहां पे जाके आपको ये लगे कि हाँ इस बार हंड्रेड परसेंट आप लोगों का सिलेक्शन हो जाएगा। तो इसके लिए सबसे पहले आपको पता होना चाहिए आपके सिलेबस के बारे में कि आपका जो सिलेबस है वो कितना है और कितनी चीज़ें आपकी तैयार हो चुकी हैं और कितनी चीज़ें आपकी बची हैं। तो मैं आज की वीडियो में आप लोगों को बताने वाली हूँ Current Affairs के बारे में, because Current Affairs जो है इसका वेटेज सबसे ज़्यादा देखा गया है 2023 का जो एग्ज़ाम था SSC JE का, जिन्होंने एग्ज़ाम दिया है उन्होंने देखा होगा कि करंट का वेटेज इस बार सबसे ज़्यादा रहा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को बता देती हूँ पिछले कुछ सालों की, पिछले साल की इनफैक्ट 2023 के जानेंगे हम यहाँ पे जो कट ऑफ है वो कितनी गई थी। पिछले साल की अगर बात करते हैं जनरल कैटेगरी में, यहाँ पर आप देखोगे 108, 108, ओबीसी की बात करेंगे 106, इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन जो है 98, एससी 89, एसटी 87। तो ये कट ऑफ देखी गई है। सिविल इंजीनियरिंग की अगर हम बात करते हैं, यहीं पर इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल की बात करेंगे तो जनरल की 131, ओबीसी भी 131, ईडब्ल्यूएस 125, एससी की 116, एसटी 105। कट ऑफ पार करने का मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि आपका सिलेक्शन अब हो ही जाएगा। कट ऑफ का मतलब सिर्फ इतना होता है कि आप क्वालिफाई कर चुकी हैं पेपर टू के लिए। सीबीटी वन क्लियर करने के बाद आप सीबीटी टू का एग्जाम दे सकते हैं, लेकिन इसमें चैलेंजेस बहुत ज़्यादा आते हैं अगर आपका स्कोर जो है वो सीबीटी वन में कम है। तो सीबीटी वन में जितना ज़्यादा आप स्कोर करोगे सीबीटी टू में उतनी ही ज़्यादा आपको हेल्प मिलेगी। तो चलिए सबसे सबसे पहले हम बात करते हैं कि Current Affairs में कौन-कौन से टॉपिक्स आने वाले हैं आपके एग्जाम में। 2023 में हमने देखा कि पूरे दो हज़ार कि दो साल का है ना, 2021 का Current Affairs पूछा गया था, 2022 का भी पूछा गया था, यानी कि हमें दो साल का Current Affairs करके जाना है 2023 एंड 2000, इससे पहले 22 का भी करेंगे, 22 एंड 23, 24 तो स्टार्ट ही नहीं हुआ है, है ना। 2022 एंड 2023 का Current Affairs आपको कंप्लीट करना होगा और उसके बाद 2024 स्टार्ट होगा तो टिल एग्जाम, जो एग्जाम से ठीक दो महीने पहले तक का Current Affairs आपको करके जाना है। टॉपिक्स जो हमने देखे 2023 में कौन-कौन से पूछे गए हैं वो मैं आपको बता देती हूँ। इंपॉर्टेंट स्कीम्स, ठीक है। अच्छा, स्कीम्स से एक चीज याद रखिएगा, योजनाएं जरूरी नहीं है कि लेटेस्ट ही पूछी जाएंगी आपसे, योजनाएं जो है वो पुरानी भी पूछी जा सकती है। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ से भी क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है, मिड डे मील से भी पूछा जा सकता है। तो याद रखिएगा, ज़रूरी नहीं है कि योजनाएं जो हैं वो सिर्फ लेटेस्ट पूछी जाएंगी आपसे। योजनाएं कौन-कौन सी आएंगी इसके ऊपर मैंने एक सेशन लिया था, आप चाहे तो यूट्यूब पे सर्च कर सकते हैं आप, ठीक है, उसमें आपको ये सेक्शन मिल जाएगा। लेटेस्ट अपॉइंटमेंट से क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं।
ये आपका शिफ्ट में जरूर पूछा जा सकता है। बुक्स एंड ऑथर से हर एक शिफ्ट में क्वेश्चन देखने को मिला था 2023 के अंदर। अवार्ड्स एंड ऑनर्स की बात करेंगे, यहाँ से भी क्वेश्चंस पूछे गए थे। नेशनल एंड इंटरनेशनल इवेंट्स जो हैं, हालांकि 2023 में ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं आए, करंट के क्वेश्चंस नहीं आए। जैसे कि मैं बात करूं ब्रिक्स के बारे में, तो ब्रिक्स से क्वेश्चन ये नहीं आया था कि 2024 में किसने होस्ट किया है ना। यहाँ से पूछा गया कि ब्रिक्स में कितने मेंबर हैं या फिर इसकी शुरुआत कब हुई थी, तो उसका जो बैकग्राउंड हिस्ट्री से क्वेश्चन आया। लेकिन आपको ये इवेंट्स याद करने, जैसे कि जी ट्वेंटी हो गया, आसियान हो गया, ब्रिक्स हो गया, जी सेवन हो गया, है ना, ये सारे इवेंट्स जो भी हो रहे हैं वो सब आपको करके जाने होंगे। उसके बाद है स्टेट फेस्टिवल्स एंड डांस जो है, यहाँ से क्वेश्चंस भर भर के पूछे जाते हैं। 2023 में क्वेश्चंस पूछे गए थे। लेटेस्ट लॉन्चिंग्स की बात करेंगे, जो भी चीज़ों को लॉन्च किया जाता है, सरकार ने कोई इनिशिएटिव लॉन्च किया, जैसे कि अभी की अगर हम बात करते हैं कॉप 28 में एक इनिशिएटिव भारत और यूएई ने मिलकर लॉन्च किया जिसका नाम है ग्रीन क्रेडिट इनिशिएटिव। तो इस तरह से जो भी लॉन्चिंग्स हो रही हैं, चाहे वो कोई शिप लॉन्च किया जा रहा है, कोई भी एंटी सबमरीन लॉन्च की गई है, कोई इनिशिएटिव लॉन्च किया गया है, कोई एप्लीकेशन है, सरकार का कोई भी पोर्टल है, ये सारी लॉन्चिंग्स, इसकी वीडियो आप लोगों को मैं प्रोवाइड करा दूंगी। ऑर्गेनाइजेशंस एंड their headquarters, कोई भी आपको ऑर्गेनाइजेशन दे दी जाएगी, आपसे पूछा जाएगा इसका हेडक्वार्टर का है, जैसे कि आपसे पूछ लिया गया यूएनओ का हेडक्वार्टर बताइए कहाँ पर है, है ना। तो इस तरीके से ऑर्गेनाइजेशन दे दी जाएगी कि इंटरनेशनल सोलर अलायंस का हेडक्वार्टर कहाँ है, तो वो आपको याद करना। इसकी भी वीडियो मैंने आप लोगों को प्रोवाइड करा दी है, आप सर्च करेंगे यूट्यूब पे मेरे नाम से तो आपको ये वाला जो सेशन है वो मिल जाएगा। स्पोर्ट्स से जुड़ी हुई न्यूज़ ज़रूर एग्जाम में पूछी जाती हैं। उसके बाद है फॉरेन एग्रीमेंट्स, विदेशों में जो भी हमारे एग्रीमेंट होते हैं डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़ के साथ में जो इंडिया के एग्रीमेंट साइन होते हैं, ठीक है, या फिर जो मऊ साइन होते हैं, वहाँ से भी क्वेश्चन बन सकता है। तो ये कुछ वो टॉपिक्स हैं जहाँ से सवाल पूछे ही पूछे जाते हैं, ये आप लोगों को ज़रूर ज़रूर से कवर करने हैं। अब Current Affairs को कवर करने का सबसे आसान जो तरीका है वो मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले देखो, एक तो होते हैं डेली सेशंस जो मैं डेली सुबह आठ बजे कराती हूँ, एक होते हैं वीकली सेशंस जो हर वीकेंड सैटरडे को होता है, फिर आपका एक मैं लेती हूँ मंथली सेशन जो हर मंथ के एंड पे होता है, फिर एक होता है सिक्स मंथ का, ठीक है, सिक्स मंथ का हो गया, या फिर वन ईयर का करंट अफेयर हो गया, इसकी मैराथन क्लास होती है। तो बेसिकली देखोगे आप यहाँ पे कहने का मतलब ये कि कौन सा वाला इंपॉर्टेंट है आपके लिए, है ना। आपको बताना कि इसमें मैम कौन सा हम कवर करें कौन सा ना करें, ये बताइए। तो यहाँ पर आप देखो जो डेली वाले सेशंस होते हैं इसमें क्या होता है, इसमें डीप एनालिसिस कराती हूँ मैं, हर एक चीज़ को लेते हुए चलती हूँ, इसमें आपका स्टैटिक वाला पार्ट भी कवर हो जाएगा।
वीकली सेशन जो होता है ये रिवीजन सेशन होता है, ठीक है, जिसमें थोड़ी डिटेल्स के साथ में ये रिवाइज कराया जाता है। ये भी रिवीजन सेशन होता है 6 मंथ एंड 1 ईयर। सबसे ज़्यादा जो बेनिफिशियल होते हैं वो डेली Current Affairs वाला होता है, क्योंकि एक घंटे में जो, अ, 10 से 12 जो मैं न्यूज़ कराती हूँ उससे जुड़े हुए हर एक फैक्ट्स आपको बताए जाते हैं। अगर ब्रिक्स की समिट का क्वेश्चन मैं करवा रही हूँ क्लास के अंदर तो साथ में मैं आसियान के समिट भी बताऊंगी, उसके साथ जी ट्वेंटी भी बताऊंगी, जी सेवन भी बताऊंगी, जो भी समिट्स हुई हैं उस दौरान वो सब कराई जाएंगी। ये फ़ायदा है डेली सेशंस का। जो बच्चा ये वाले सेशंस लेता है उसे करंट अफेयर में कोई भी पीछे नहीं छोड़ सकता। बाकी जो सेशंस होते हैं वो रिवीजन सेशन होते हैं, आगे आगे इनका जो डिटेल्स है वो कम होती जाएगी। और 1 ईयर करंट अफेयर ये सबसे फास्ट करवाया जाता है। ये बिल्कुल क्वेश्चन आंसर क्वेश्चन आंसर होता है। ये उन बच्चों के लिए है जिन्होंने ये सेशंस देखे हुए हैं, ठीक है। तो आप लोगों को डेली वाले सेशंस लेने हैं। अच्छा, तो मेरे सेशंस में आप लोगों को नोट्स बनाने की ज़रूरत नहीं है। आप कहोगे कि मैडम नोट्स का क्या करना, बहुत सारे स्टूडेंट्स को ये प्रॉब्लम है कि Current Affairs के नोट्स भी बनाने क्या। मैं आप लोगों को बता देती हूँ कि 2023 में जो Current Affairs का वेटेज रहा था वो 15 मार्क्स का वेटेज था। 15 क्वेश्चंस जो है वो पूछे गए थे एवरेज। तो नोट्स में आपको ये जो 10 टॉपिक्स मैंने आप लोगों को बताए हैं, सिर्फ ये जो है चीज़ों को नोट करते हुए जाना है। सिर्फ इन टॉपिक्स से रिलेटेड कोई भी न्यूज़ जब कराई जाती है तो वो सिर्फ आपको नोट्स में लिखना है, इसके अलावा कुछ भी आपको नोट डाउन नहीं करना है। डेली सेशंस में हर एक चीज़ मैं आप लोगों को खुद ही रिवाइज कराती हूँ। मेरे सेशंस में हर एक चीज़ आपको मैं खुद ही रिवाइज कराती हूँ, आपको ज़्यादा नोट्स की टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। सिर्फ आप लोगों को आना है क्लास में और ध्यान से चीज़ों को सुनना है। हर एक क्लास फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसका जो पीडीएफ है हर एक दिन आप लोगों को दिया जाता है, वहाँ से आप रिविज़न कर सकते हैं, ठीक है। सो गाइज, Current Affairs का मैंने आप लोगों को बताया कंप्लीट कि किस तरीके से आप Current Affairs में महारत ही हासिल, मतलब एकदम आप कह सकते हैं ना कि, अ, यहाँ से कुछ भी आ जाए तो आप छोड़ेंगे नहीं। 15 मार्क्स कम नहीं होते हैं। इसके बाद मैं एक सेशन लेकर आऊँगी जिसमें मैं आप लोगों को जीके जीएस की बाकी चीज़ों के बारे में बताऊंगी, स्टैटिक का पार्ट बताऊंगी, ठीक है, और जीके जीएस की बाकी जो सब्जेक्ट्स हैं उनमें वेटेज कितना रहता है और वहाँ से कौन-कौन सी चीज़ें कहाँ से आपको कवर करनी है। तो Current Affairs ईरा अगर आप मैगजीन से पढ़ना चाहते हैं तो आप मैगजीन भी ले सकते हैं, ठीक है, आप स्पीडी से पढ़ सकते हैं, कोई और भी मैगजीन ले सकते हैं जो कि, अ, अ, डेली वाली मत लेना। मैगजीन अगर आप लेते हो तो मंथली वाली, डेली वाली तो आती भी नहीं है, मंथली वाली लेना, ठीक है। चलो, सो, अ, अगर आप लोग इसके अलावा सिलेबस कंप्लीट करना चाहते हैं अपना, जैसे कि आपको चाहिए कि madam history, geography, polity, technical, non technical सब कुछ हमें कवर करना है, सिर्फ करंट अफेयर नहीं, वो तो आप लोगों को फ्री यूट्यूब पे मिल ही रहा है, लेकिन इसके अलावा बाकी चीज़ें भी अगर आप कवर करना चाहते हैं तो आप मेरे साथ एप्लीकेशन पे जुड़ सकते हैं।
एप्लीकेशन पे आप लोगों को हर एक चीज़ जो है वो डिटेल में करवाई जाएगी। इसके लिए आपको गूगल क्रोम पे जाना है और अड्डा 24/7 टाइप करना है, ठीक है। तो जो फर्स्ट वाली वेबसाइट होगी इस पर कर दीजिएगा क्लिक, और क्लिक करने के बाद आप देखेंगे सबसे ऊपर लिखा हुआ है ऑल कोर्सेज, यहाँ पे जाना है और यहाँ पे जाने के बाद सबसे पहले आपको अपना एग्ज़ाम सेलेक्ट करना है जो कि AE JE एग्ज़ाम यहाँ पे मिलेगा। इस पर क्लिक करना और क्लिक करने के बाद सबसे पहले ब्रांच अपनी सेलेक्ट करनी है, सिविल, मैकेनिकल इंजीनियरिंग किस ब्रांच से है। सेलेक्ट करने के बाद आपको अपना एग्जाम देखना है कि किस एग्जाम की प्रिपरेशन करें। SSC JE जो है वो आपको दिख रहा है यहाँ पे लिखा हुआ है सबसे ऊपर, लेकिन काफ़ी सारे ऐसे भी स्टूडेंट्स हैं जो SSC JE के अलावा और भी एग्जाम्स दे रहे हैं, जैसे कि एएआई का भी तैयारी कर रहे हैं मैम, ठीक है, पीजीसीआईएल की भी कर रहे हैं हम। तो फिर आप एक काम कर सकते हैं, इंजीनियरिंग महापैक, इसमें आप इन सारे बैचेस को एक्सेस कर सकते हैं। इस पे जाइएगा तो इस पे जाने के बाद आपको क्लिक करना है और उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पे लिखा हुआ है व्यू ऑफर्स, इस पे क्लिक करना है, ठीक है। आपसे मांगा जा रहा है कूपन कोड जिससे आपको मिलेगा अच्छा खासा डिस्काउंट, और ये कूपन है वाई सेवन सेवन फोर। क्या वाई सेवन सेवन फोर डाल दीजिएगा और कर दीजिएगा अप्लाई। तो अप्लाई करने के बाद ये अमाउंट हो चुका है तीन हज़ार एक सौ छियानवे। मात्र तीन हज़ार एक सौ छियानवे रुपये में आपको technical and non technical complete syllabus cover कराया जाएगा। ये कोड हर एक एग्ज़ाम के लिए एप्लीकेबल है, चाहे जो भी एग्ज़ाम हो। अगर आपके भाई बहन किसी और भी एग्ज़ाम में किसी और फील्ड की प्रिपरेशन कर रहे हैं, जैसे कि डिफेंस में या फिर बैंकिंग सेक्टर में, तो ये कोड ये एप्लीकेबल रहेगा, ठीक है, एप्लीकेबल ये रहेगा। लेकिन मैं आप लोगों को पढ़ाऊंगी सिर्फ इंजीनियरिंग पे, ठीक है। चलिए okay guys, thank you so much, have a good day, all the very best. जिनका एग्जाम है सिर्फ छः महीने बचे, उम्मीद करती हूँ कि आप सभी ने प्रिपरेशन स्टार्ट कर दिए, क्योंकि लाखों स्टूडेंट्स ऑलरेडी जो हैं वो अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर चुके हैं। तो आपको उन सभी को पीछे छोड़ते हुए अपने लिए सिलेक्शन इस साल पक्का करना। मेरी शुभकामनाएं आप सभी के साथ में है। All the very best, thank you so much, have a good day, take care, bye bye.